ओम गण श्री महागणेशाय नमः। Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, रविवार का दिन भगवान सूर्य देव को समर्पित होता है। सूर्य देव को ग्रहों के राजा कहा जाता है। मान्यता के अनुसार जिस व्यक्ति पर सूर्य देव की कृपा होती है उसके सभी ग्रह दोष दूर हो जाते हैं। सूर्य देव को प्रसन्न करने के लिए रविवार का दिन बहुत ही खास माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार रविवार के दिन सूर्य देव को जल अर्पित करने से सूर्य देव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। रविवार के दिन सूर्य देव को जल देने वाले लोटे में सिर्फ एक ही चीज डालकर भगवान सूर्य को जल देने से भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान सूर्य देव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। जीवन में चले आ रहे संकट दूर होते हैं, विघ्न बाधाओं से मुक्ति मिलती है, उच्च पद मान सम्मान की प्राप्ति होती है और हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य देव को ग्रहों का राजा माना गया है, जिस कारण ऐसा माना गया है कि इनकी कृपा से कुंडली के सभी ग्रह दोष दूर हो जाते हैं। धर्म ग्रंथों के अनुसार सूर्य देव की माता अदिति व पिता महर्षि कश्यप हैं। अदिति का पुत्र होने के कारण ही इन्हें आदित्य कहा जाता है। पक्षी राज गरुड़ के भाई अरुण सूर्य देव का रथ चलाते हैं। इस रथ में सात घोड़े हैं जो सात दिन के प्रतीक हैं। सूर्य देव की पूजा बारह महीनों में अलग-अलग नामों से की जाती है। गायत्री मंत्र में भी सूर्य की ही उपासना की गई है। ऋग्वेद के अनुसार सूर्य देव में पापों से मुक्ति दिलाने, रोगों का नाश करने, आयु और सुख में वृद्धि करने व गरीबी दूर करने की अपार शक्ति है। ब्रह्म पुराण के अनुसार सूर्यदेव सर्वश्रेष्ठ देवता हैं। इनकी उपासना करने वाले भक्त जो सामग्री इन्हें अर्पित करते हैं, सूर्यदेव उसे लाख गुना करके लौटाते हैं। सूर्य उपनिषद के अनुसार सभी देवता, गंधर्व और ऋषि सूर्य की किरणों में वास करते हैं। सूर्यदेव की उपासना के बिना किसी का भी कल्याण संभव नहीं है। स्कंद पुराण के अनुसार सूर्यदेव को जल चढ़ाए बिना भोजन करना पाप कर्म के समान माना जाता है। दोस्तों, सूर्यदेव की कृपा के बिना व्यक्ति को उच्च पद के मान सम्मान की प्राप्ति नहीं होती। वैसे तो हर एक व्यक्ति को सूर्यदेव का पूजन अवश्य ही करना चाहिए, लेकिन खासकर जिन लोगों की कुंडली में सूर्य कमजोर हो, जिनमें आत्मविश्वास की कमी हो, जो भीड़ में घबराते हों, जो निराशावादी हों, जिन पर नकारात्मकता हावी रहती हो, जिन्हें हमेशा कोई अज्ञात भय सताता रहता हो, जिन लोगों को घर परिवार और समाज में मान सम्मान चाहिए, उन्हें सूर्यदेव का रोजाना अवश्य ही पूजन करना चाहिए।
अगर आप रोज नहीं कर सकते तो कम से कम रविवार के दिन सूर्य देव का पूजन अवश्य ही करें। रविवार का दिन सूर्य देव को समर्पित है। दोस्तों, सूर्य देव की कृपा प्राप्त करने के लिए, सूर्य देव को प्रसन्न करने के लिए सबसे आसान उपाय है सूर्य देव को अर्घ्य देना, यानी कि सूर्य देव को जल चढ़ाना। सूर्य देव को अर्घ्य देने से मनुष्य का दुर्भाग्य भी सौभाग्य में परिवर्तित हो जाता है। लेकिन दोस्तों, सूर्य देव को जल चढ़ाने की भी खास विधि होती है। अगर सूर्य देव को गलत विधि से जल चढ़ाया जाए तो उसका कोई लाभ प्राप्त नहीं होता। इसलिए सूर्य देव को हमेशा सही विधि से जल चढ़ाएं। सूर्य देव को जल चढ़ाने की सही विधि जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। सूर्य देव को जल चढ़ाने का सबसे पहला नियम यह है कि उन्हें सुबह आठ बजे से पहले ही जल अर्पित करना चाहिए। सबसे उत्तम होता है सूर्योदय के समय सूर्य देव को जल अर्पित करना। कोशिश करें सुबह आठ बजे तक सूर्य देव को जल अर्पित कर दें। अगर आठ बजे तक ना कर पाए तो आप दोपहर बारह बजे तक भी सूर्य देव को जल अर्पित कर सकते हैं। सूर्य देव को जल चढ़ाने के लिए सुबह उठकर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर स्नान करके स्वच्छ रंग के वस्त्र धारण करें। हो सके तो सूर्य देव को जल चढ़ाते समय पीले, नारंगी या फिर लाल रंग के वस्त्र ही धारण करें। सूर्य देव को जल चढ़ाते समय, सूर्य देव का पूजन करते समय कभी भी काले रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। सूर्य देव को जल चढ़ाने से पहले कुछ भी नहीं खाना चाहिए। सूर्य देव को जल चढ़ाने के लिए तांबे के पात्र का ही इस्तेमाल करना चाहिए। जल चढ़ाने के लिए तांबे के लोटे में आप शुद्ध जल भरें। अगर गंगा जल हो तो थोड़ा सा गंगा जल अवश्य ही डालें। जल में एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी कुमकुम, थोड़ी सी शक्कर या गुड़ और थोड़े से साबुत चावल डालें। हो सके तो जल में दो लाल रंग के पुष्प अवश्य ही डालें। अब इस जल से सूर्य देव को अर्घ्य दें। दोस्तों, अगर आपको जल देने में देर हो गई है या बादलों की वजह से सूर्यदेव दिख नहीं रहे हैं, तब भी आप सूर्यदेव को पूर्व दिशा की तरफ मुख करके ही जल दें। सूर्यदेव को जल अर्पित करने के लिए जल के पात्र को अपने दोनों हाथों में लेकर अपने सिर से ऊपर उठाएं और इस तरह सूर्यदेव को जल दें। सूर्यदेव को जल आपको तीन बार में देना है, यानी कि थोड़ा सा जल अर्पित करें, फिर रुकें, फिर अर्पित करें। इस तरह से पूरा जल आपको तीन बार में सूर्य देव को अर्पित करना है। इस तरह जल अर्पित करने से जल की धारा में से सूर्य की सातों किरणें आपके शरीर पर पड़ेंगी और आपका शरीर निरोगी और तेजवान बनेगा। सूर्य देव को जल अर्पित करने से नवग्रह की भी कृपा बनी रहती है।
सूर्य देव को जल अर्पित करते समय वैसे तो सूर्य देव के किसी भी मंत्र का जाप किया जा सकता है, लेकिन सूर्य गायत्री मंत्र का जाप करना सर्वश्रेष्ठ माना गया है। सूर्य देव का गायत्री मंत्र है, ओम भास्कराय विद्महे महातेजाय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। ओम भास्कराय विद्महे महातेजाय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। जल चढ़ाते समय सूर्य देव के इस गायत्री मंत्र का जाप करें। सूर्य देव को जल अर्पित करने के बाद अपने स्थान पर ही खड़े होकर तीन बार क्लॉकवाइज घूमकर सूर्य देव की परिक्रमा करें। जल के पात्र पर जो हल्दी और कुमकुम बची है उसे आप अपने माथे और कंठ पर लगाएं। सूर्य देव को जो जल आपने चढ़ाया है झुककर उस जल को लेकर भी अपने माथे पर लगाएं। इसके बाद सूर्य देव के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं या फिर अपने घर में ही आकर पूर्व दिशा की तरफ मुख कर कर आसन बिछाकर बैठ जाएं। अब सूर्य देव के मंत्र का आप 108 बार जाप करें। आप सूर्य देव के गायत्री मंत्र का जाप करें, लेकिन अगर आपके पास रोज इतना समय नहीं है तो आप सूर्य देव के ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। इस तरह सूर्य देव का पूजन करने से सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। सूर्य देव की कृपा से जीवन और कामकाज में आने वाली बाधाएं दूर होती हैं, साथ ही धन प्राप्ति के भी योग बनते हैं। ग्रह दोष के नकारात्मक प्रभाव कम होते हैं और घर में सुख शांति का वातावरण बनता है। आपके कौशल में निखार आता है, जिससे आपका व्यापार और कामकाज अच्छा होने लगता है। सूर्यदेव की ही कृपा से व्यक्ति को उच्च पद और समाज और घर परिवार में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। सूर्यदेव को जल अर्पण करने से मन की एकाग्रता भी बढ़ती है, जिससे व्यक्ति का मन इधर उधर नहीं भटकता। इससे व्यक्ति अपनी जटिल से जटिल समस्याओं का हल आसानी से निकाल लेता है। किसी व्यक्ति को अगर सिर दर्द, हड्डियों का दर्द, अनिद्रा या किसी भी प्रकार का कोई रोग है तो उन्हें प्रत्येक दिन सूर्य देव को जल अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। माना जाता है कि सूर्य देव की कृपा से समस्त रोगों से छुटकारा मिलता है और व्यक्ति स्वस्थ जीवन व्यतीत करता है। सूर्य देव को जल चढ़ाने से नेत्र रोग दूर होते हैं, नौकरी में उन्नति मिलती है। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को राजा, राजकीय क्षेत्र, पिता और नौकरी में अधिकारी का कारक माना गया है। सूर्य देव को जल देने से सूर्य का अनुकूल फल प्राप्त होता है और इन सभी मामलों में शुभ फल की प्राप्ति होती है। सूर्यदेव हृदय के भी स्वामी होते हैं। सूर्यदेव का पूजन करने से हृदय संबंधित रोग भी दूर हो जाते हैं। सूर्यदेव का पूजन करने से त्वचा संबंधित रोग भी दूर हो जाते हैं। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने अपने पुत्र श्याम को कुष्ठ रोग होने पर सूर्यदेव की उपासना करने की सलाह दी थी।
विद्यार्थियों को अवश्य ही सूर्य देव का पूजन करना चाहिए। सूर्य देव का पूजन करने से हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है। जो व्यक्ति सूर्य देव को जल चढ़ाता है, सूर्य देव की कृपा से उसकी सभी समस्याओं का समाधान हो जाता है। चाहे समस्या पढ़ाई से संबंधित हो, नौकरी से, व्यापार से, धन से या स्वास्थ्य से, सभी समस्याएं भगवान सूर्य देव की कृपा से दूर हो जाती हैं। सूर्य देव का पूजन करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आप जो सूर्य देव को जल चढ़ाएं वह आपके पैरों में नहीं आना चाहिए। अगर आपके यहाँ खुली छत या ऐसी कोई जगह नहीं है तो आप एक खाली पात्र ले लें, आप उसमें सूर्य देव को जल चढ़ाएं और फिर उस पात्र के जल को आप किसी गमले में डाल दें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.